सो हेल गाइस विल्कम बैक टू मैं चैनल आज आएं केटियम ननमाद और आज ही यहाँ पर विडियो शूट करें जो निवली लॉंच केटियम आरसी 125 था उसके उपर जो आप लोग देख सकते हो 2022 जेनरेशन का केटियम आरसी और यह वाला कलर जो है आपको 200 में भी प्राइबी कले ना तो चलो वीडियो स्टाट्ट दर्ड़त है अब इन कावंड़े इस कावंड़ें डू बाइस तूंड़ पर वे लोगें पूर वे फ्रम इस ताउन ने चुवार वे उच्वार वेट यहाँ रवी जो टू एल्प वीन नाव तो जो यहाँ जा निवें तो भाई कमेंट सेक्षिन में आप लोग बताना आप लोगों को इसका सिनेमाटिक शॉट्स कैसे लगा और भाई देखने से तो दूर से अगर कोई देखेगा तो पकड़ ही नहीं पाएगा यह वाली 125 CC की है क्योंकि बॉडी फेरिंग का कोई मतलब की उतना डिफरेंस नहीं यह 200 भी अगर बगल में खड़ा कर दूँगा लाके तो पता ही नहीं चलेगा कि आपकी 125 CC का इंजन है कि 200 CC का इंजन है क्योंकि एक जरह से भी कुछ मेरे को ऐसा चेंज नहीं लग रहा है थोड़ा बहुत चेंजे से तो वो आपको बताएंगे और बाकी फ्रेंट फेस में कहा था तो आप लोग जाके चेकाउट कर लेना उसका रिव्यू दिया हुआ है बाकी बात फ्रेंट से स्टार्ट करोगे तो फ्रेंट में एक बड़ा सा आपको वाइजर मिलता है हेट लैंप मिलता है जो अच्छा घाजा मैं बोलूँगा आपका विंड प्रोटेक्श आपको बॉड़ी पर इंडिक्रेटर है पहले होता किया था कि पुरानी वाली आरसी में आपका रहता था लेकिन अब फेरिंग पर इंडिक्रेटर कर दिया गया है अपके इंडिक्रेटर वगरह को तो ओवरॉल मैं बोलूँगा लुक काफी अच्छा आ रहा है बाकी एज एज दियारेल आपको नीचे प्रोवाइड किये हुएं अर जा फूर्जाइड फरन्ट इसका हैटलैम्प वह आपको एलोजण यूनिट एडलैंप सेटप रहा है और बस आपको डियार्यल वगरह यहां पर इंडिकेटर एंड परेंट में हैघ्लोजन एड्लैं बाकिए ब बाकी बाद टायर का डाइमिंशन बता देते हैं आप लोग को जो इसका है वो अराउंड 110 बाई 70 का टायर है और 17 इंच का एलोई है और इस साइड में आते हैं तो इस साइड में आप देखो तो ब्रेक स्कीम जैसा चेंज हुआ था जैसा आपका आर सी 200 में आप लोगों ने देखा हुआ कि बस इतना ही पार्ट यूज कर रहे हैं ब्रेक्स में तो यह मैं बूलूंगा पहले में पहली बार देख रहा था जो केटीम ने यह वाला नीचे दिख जाएगा और इधर भी एपेक्स का मार्क वगएरा और रिफ्लेक्टर वगएरा प्रोवाइडेड है बाकी बाद नीचे में आप यहां से देखो आपको कर्व रेडियेटर एंड साथ-साथ नीचे में आपको यहां पर कैट कैन दिया हुआ है बाकी फेरिंग क्यों लेकिन 125 में दिया है तो यहां पर आप फेरिंग देख सकते हो RC 125 का मार्क KTM कम्प्लेट लिखा हुआ है जो काफी देखने में आउसम लग रहा है और डिजाइन तो है पैनल का डिजाइन काफी अच्छा गर दिया गया बस फेस से बहुत को सैटिसफाइड नहीं है फ दो सैट से भी आपको दिखा देते हैं तो इस सैट से भी देख लो फेरिंग वगेरा चैनल लुक आ रहा है यह वाली ब्लैक कलर को बाकि टैंक की बात करें तो हाफ आपको फाइवर एंद हाफ स्टील में मिल रहा है और कंपीट मैड ब्लैक सेटप में आपका टैंक हो गया टैंक का बात आते हैं हैंडल पे डू डबलू पी का जो आप मार्क देखोगी हैंडल पर बाकि पास लाइट वगेरा हाई विन लोग में राइट लिफ इंडिकेटर है हॉन और यहां पर किल स्विच वगेरा और अभी इस वाले कवर को हटाते हैं और आपको दिखा है इंफो वगेरा है तो मेंटर का साइज भी बढ़ा है एंडशा से डिजेट भी बढ़े है समझ जब एडीवी टू फिफ्टी में जैसा आता है वाई उसी टाइप का मीटर है और फ्यूल रेंज वगेर ट्रिप वन ट्रिप टू एबियस रोड और उसके बाद सेट में अ कीप कीप प्रेज लिखाया है रिलीज बटन रोड और में भी यह सूपर मोटो एबियस एंड डूबल चैनल लीए दोनों चेंज करने के लिए उसके बाद लॉन प्रेस करने से आपका एक सेट का ओप्शन आता है जिससे आप और्प्यों अगियरे न क्लॉक वगेर शेट कर सकते हैं जैसे देखो शेट लॉक आ नेक्स सर्विस आ गया शिफ्ट इंडिकेटर आ गया तो चलो एक बस स्टार्ट करते हैं बाइक को आवाज तो मतलब ना के बराबर आवाज है यार 125 सीसी पर और हेट लैम देखो उतना ज्यादा लाउड नहीं है अब आके अपको शिफ्ट दिखा जेते हैं आर्केम मेटर दिखा जेते हैं काफी लो साउंड है बंद कर देते हैं बीएस सिक्स में ही कंप्लीट साउंड खतम हो गया तो समझो बाइक का और यह वाली जेनरेशन में भी उतना साउंड ही नहीं सीट मैं बोलूँगा अच्छे कर दिये गाएं वेल्ड कुशन सीट कर दिये गाएं पहले तो सीट समझो था ही नहीं और ग्राइब हैं अच्छे से इदर प्लेस है तो आपको कोई दिखत नहीं होगा हो तो वह सब तो आप लोग जानी रहे हैं कि अब जै इसी आरहा है टेल व्यू टेल व्यू में नो डाउट बहुत ही सेक्सी टेल व्यू आ रहा है और सीट भी अच्छे है आपको टैंग भी अच्छा कर दिया गया है बस जो फ्रेंट फेस से उसे थोड़ा सा शार्प देना चाहिए था वह थोड़ा से चौड़ा हो गया दिखा दें जहां पर आपको ब्रेक एंड एबी असरीम वगेरा जो है और टायर डाइमेंशन की बात करें वन फिफ्टी वई सिक्स्टी का टायर डाइमेंशन है 17 इंच का अलोई है बाइब्रे का ब्रेक से टम मिलता है मोनो शॉक सस्पेंशन है अंडर बेली दिखाया और अब आएंगे इंजन पर आपको 125 CC पर इंजन है सिंगल सिलेंडर फो स्ट्रोक पावर की बात करें 14.95 PS का पावर एंड टूल न्यूट्रमिंटर का टॉर्क आपको प्रवाइट किया हुआ है और यह आप मैं समझो समझो 125 CC की बाइक है बस मैं एकी चीज बोल को अविलेबल है के टीम धनबाद में जिनका डिस्क्रिप्शन कॉंप्रीट दिया हुए वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर और इसका जो ऑन रोड प्राइज है वह भाई दोला क्रॉस कर गया मतलब टू लैक एट थाउजेंड 943 रूपीज इसका ऑन रोड प्राइज है त आप लोग के टीम पहले हैंडल कर रहे हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं क्योंकि पहले से लाइट वेडर हैंडल काफी इजी हो गया चलो वीडियो में लोग एंड करते हैं थैंक्यू फो वाचिंग एंड कीप सपूर्टिंग